सीरीज का क्वेश्चन नंबर फोर है। इसमें आपका रिएक्टेंट आपको ये दिया हुआ है और उसके साथ आपको रिएक्शन कंडीशन दी हुई है concentrated H2SO4 with heat. ठीक है, तो इसमें आपका जो H2SO4 है, H2SO4 आपका होता है डिहाइड्रेटिंग एजेंट। डिहाइड्रेटिंग एजेंट मतलब ये हाइड्रा मतलब H2O का रिमूवल करेगा। ठीक है, तो H2O का रिमूवल करने के लिए सबसे पहले अगर आप H2SO की H2SO4 की बात करते हैं तो ये H plus देता है क्योंकि ये एसिड है, एसिड है तो H plus देगा। अब ये क्या करेगा कि आपका ये जो OH प्रेजेंट है जिसपे लोन पेयर अवेलेबल है उसको H plus दे देगा, तो ये आपका क्या बन जाएगा H2O plus इस टाइप से। ठीक है, और अब आप ये देखिए कि आपका H2O बहुत ही H2O क्या है आपका, it's a neutral molecule, और कोई भी न्यूट्रल मॉलिक्यूल अगर अवेलेबल होगा तो वो गुड लिविंग ग्रुप होता है, बहुत ही अच्छा लिविंग ग्रुप होता है। तो गुड लिविंग ग्रुप होने की वजह से ये जो H2O plus है ये इस अपने बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स को भी लेके बाहर निकल जाएगा। मतलब यहाँ से आपका रिमूव हो गया क्या, यहाँ से आपका रिमूव हो गया H2O, मतलब यहाँ पे क्या हो गया माइनस H2O। ठीक है, और यहाँ ये जो बॉन्ड था इसके इलेक्ट्रॉन्स को लेके गया था जब आपका H2O, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका क्या बन गया, कैटाइन। अब यहाँ पे आपका कैटाइन बन गया, तो अब दो पॉसिबिलिटी है। सबसे पहले ये जो कैटाइन बना, ये कैटाइन देखो कोई भी अगर प्रोडक्ट बनेगा तो वो स्टेबल बनेगा ना, उस पर चार्ज स्पीसीज तो रहेगा नहीं, न्यूट्रल रहेगा वो। तो अब ये कैटाइन की दो पॉसिबिलिटी है, यहाँ से या फिर ये H को रिमूव कर दे H plus को, या फिर ये इस पोजीशन से H plus को रिमूव कर दे। इस वाली पोजीशन पे तो H plus है नहीं, कोई भी हाइड्रोजन अवेलेबल है ही नहीं, तो यहाँ से H plus कैसे निकलेगा। यहाँ पे हाइड्रोजन अवेलेबल है, दो हाइड्रोजन है, तो यहाँ से जब हाइड्रोजन निकला, H plus निकला, तो इस तरीके से आपकी ये वाली एक एल्कीन बन गई। लेकिन ये जो एल्कीन होगी ये आपकी माइनर एल्कीन होगी, क्योंकि माइनर एल्कीन इसलिए है क्योंकि ये लेस स्टेबल एल्कीन है। लेस स्टेबल एल्कीन क्योंकि ये जो कार्बोकैटायन आपका था this is two degree carbocation, और इसमें इसके एडजेसेंट पोजीशन पे ऐसी पॉसिबिलिटी है कि इस कार्बोकैटायन का रीअरेंजमेंट हो सकता है। कार्बोकैटायन का रीअरेंजमेंट किस टाइप से होगा कि अगर इन दोनों में से कोई एक R group C S three minus one two C S three shift को करते हुए अगर इस वाले कार्बन पे आ जाए, मान लीजिए मान लीजिए कि आपका यहाँ पे यहाँ प्लस चार्ज पे इसको आना है तो ये माइनस की तरह आएगा, माइनस लेके आएगा, मतलब इस बॉन्ड के इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स को अपने साथ लेके आएगा, तो यहाँ पे प्लस चार्ज आ जाएगा और ये माइनस के साथ इस पे आ जाएगा। इसका मतलब देखिए कार्बोकैटायन रीअरेंज हो गया है। कहाँ कार्बोकैटायन पहले टू डिग्री था, अब कार्बोकैटायन आपका थ्री डिग्री हो गया है, मतलब कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल हो गया है। तो इस वजह से अब, अब यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी है, एक यहाँ से H निकल सकता है या फिर यहाँ से H निकल सकता है। तो इन दोनों में से कौन सा H निकलेगा? देखिए more substituted alkene is more stable alkene, क्योंकि अगर आप मोर सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन देखेंगे, देखिए अगर हम इस वाले एल्कीन की बात करें तो यहाँ पे एक H, दो H, मतलब यहाँ पे हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर काफी कम है। लेकिन अगर यहीं पे आप देखेंगे तो इस टाइप की डबल बॉन्ड के पास तीन, तीन, छह हाइड्रोजन और यहाँ पे दो हाइड्रोजन, यहाँ पे दो हाइड्रोजन, तो यहाँ पे बहुत ज्यादा हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर बनेंगे, इसलिए हम कहते हैं कि more substituted alkene is more stable alkene. तो this is will be the major product. तो ये क्वेश्चन मैंने इसलिए उठाया क्योंकि यहाँ पे आपको दो क्वेश्चन पता चले। पहला एच टू एस ओ फोर क्या होता है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, अगर कहीं पे भी प्रेजेंट होगा और वहां पे OH होगा तो वो OH को एच टू ओ जो गुड लिविंग ग्रुप होता है उसमें कन्वर्ट करके रिमूव करके कार्बोकैटायन जनरेट कर देता है। दूसरा कंसेप्ट जो यहाँ पे आया कि कार्बोकैटायन हमेशा ज्यादा स्टेबिलिटी की तरफ मूव करेगा। मान लीजिए जो जनरेट हुआ था वो टू डिग्री था, लेकिन अगर पॉसिबिलिटी है उसको थ्री डिग्री फॉर्मेशन की या फिर एलाइलिक बनने की या कोई भी ऐसी कंडीशन जनरेट होने की माइग्रेट होने के बाद जो उस कार्बोकैटायन को ज्यादा स्टेबिलिटी दे, ठीक है, कार्बोकैटायन की stability is the another topic. तो यहाँ पे अभी आपका कार्बोकैटायन थ्री डिग्री कार्बोकैटायन बन गया है और ये जो आपका मोर सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन आपकी मेजर प्रोडक्ट बनी है, ठीक है। तो इसमें क्या देखने को मिला कि कार्बोकैटायन बनने के बाद भी डबल बॉन्ड कहाँ जनरेट होगा, तो जो ज्यादा सब्स्टिट्यूटेड होगा वहां पे, क्योंकि वहां पे हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर ज्यादा बन जाते हैं, ठीक है। Thank you very much.